Hello electronics lovers, how are you all? Welcome back to the series of oscillator and our today's topic is concept of LC oscillator. आज के इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे हार्टले और कॉलपिट Oscillators जो कि LC Oscillators की कैटेगरी में आते हैं। इनको इन जनरल एक सर्किट डायग्राम बनाएंगे जो वैलिड होगा both for Hartley as well as Colpitts, उसके एनालिसिस करेंगे। Obviously that will fall under the category of LC oscillators. और बाद में हम फिर से स्पेसिफिकली कॉलपिट और हार्टले को एक बार फिर से ग्लांस करेंगे, but this class is going to be very important for understanding the concepts of both Colpitts and Hartley oscillator simultaneously. ठीक है, तो एक जनरल सा डायग्राम बनाऊंगा मैं, एक जनरल डिस्कशन करेंगे जो एक LC oscillator को रिप्रेजेंट करता है, कैसे LC tent tank circuit as well as tune circuit काम कर रहा होता है, कैसे उसका फ्रीक्वेंसी ऑफ oscillations आता है, कैसे फेज शिफ्ट कर रहा है। तो ये सारी चीज़ें एक जनरलाइज्ड होलिस्टिक तरीके से समझेंगे हम इस आज के इस क्लास में, इस टॉपिक में, जो आपको बोथ दोनों क्लियर कर देगा हार्टले और कॉलपिट Oscillators को। ठीक है, so let's write certain points here first. मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पहले लिख दूँ। एक बात आपको यहाँ बता दूँ कि एक oscillator में होता क्या है, एक बार रिमाइंडर होगा छोटा सा कि <clears throat> एक एम्पलीफायर पार्ट होता है, राइट, और दूसरा एक फीडबैक नेटवर्क वाला पार्ट होता है, फीडबैक नेटवर्क वाला पार्ट। ठीक है, मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ नेटवर्क। तो LC oscillator in general Colpitts और हार्टले दोनों के लिए बातें वैलिड है। इन जनरल एम्पलीफायर वाला जो हिस्सा है वो क्या रहेगा, एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का यूज करेंगे, इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का यूज करेंगे हम यहाँ पे। और जो फीडबैक वाला हिस्सा है, हमने बताया था कि जो oscillator का टाइप का जो टॉपिक हमने डिस्कस किया था वह मैंने आपको अच्छे से समझाया था ये बात कि जो टाइप ऑफ Oscillators होते हैं वो डिसाइड होता है फीडबैक नेटवर्क के द्वारा। एम्पलीफायर तो आपका सब में कोई भी ऑप एम्प यूज कर लो, may be inverting may be non inverting, directly आप एक सिंपल बीजेटी ट्रांजिस्टर का भी यूज कर सकते हो। तो that is not going to decide actually the category और द क्लास और the type of this particular oscillator, but instead the feedback network आप क्या एम्प्लॉय कर रहे हो, आरसी सर्किट्स यूज कर रहे हो कि LC सर्किट्स यूज कर रहे हो, या बाद में देखेंगे क्रिस्टल्स यूज करके क्रिस्टल oscillator भी हमें कैटेगरी लास्ट में पढ़ेंगे। तो feedback network obviously will be employing your LC tuned circuit, that's why the name LC oscillators is in the picture. तो ऑब्वियसली ये तो एक गेस वाली बात है कि यहाँ पे हम लिखें यूज करेंगे LC tuned circuits. अब एक ऑब्वियस सी बात है कि जब आप एम्पलीफायर इन्वर्टिंग टाइप का यूज कर रहे हो, ऑब्वियसली इन्वर्ट कर देगा आपके इनपुट को जब आउटपुट पे आएगा तो, तो यानी कि सिंपल सी बात है कि it will render a phase shift of 180 degree, है ना, फेज शिफ्टिंग करेगा, फेज रिवर्सल कर देगा। तो आपको बर्कहाउसन क्राइटेरियन के हिसाब से आपको टोटल फेज शिफ्ट तो 180 डिग्री चाहिए। तो obviously this LC tuned circuit is also going to render you the half of this 360 degree phase shift, that is 180 degree. मतलब ये 180 डिग्री देगा, ये 180 डिग्री देगा, तो ओवरऑल आपका बार्कहाउसन क्राइटेरिया कंप्लीट होगा 360 डिग्री और 0 डिग्री का फेज शिफ्ट का। ये जो गेन है उसके गेन को बाय डिफॉल्ट हम ए लिखते हैं और ये जो गेन देगा वो बीटा, गेन मतलब beta is the feedback factor actually कहते हैं इसको। तो फेज के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर मैं बात करूं तो एक अपना 180 डिग्री का फेज है, बीटा का अपना 180 डिग्री का फेज है, तो ओवरऑल इसको लिखा जाता, ऐसे लिख सकते हो एंगल को, फेज एंगल आपका 360 डिग्री मिल जाएगा, जो कि हमारे लिए मैथमेटिकली वो 0 डिग्री के बराबर है, ठीक। और दूसरा obviously by choosing, by the selection of the elements, LC जो भी सर्किट्स एलिमेंट्स ले रहे हो उसको यूज करके आपका जो गेन होना चाहिए वो, सॉरी नॉट दिस, बार बार गलती से मैं यहाँ पे एंगल का सिंबल गलती गलती से लिख दिया मैंने, ये होगा इसका मैग्नीट्यूड, यानी कि ये इसका फेज है और इसका इसका वैल्यू है, इसका मैग्नीट्यूड है, वो इसका आपका यूनिटी होना चाहिए। तो ये आपके दो हो गए बर्कहाउसन क्राइटेरियन कंप्लीट। और यही बर्कहाउसन क्राइटेरिया को फॉलो करते हुए हम सर्किट की एनालिसिस भी करेंगे और फिर हम डिसाइड करेंगे कि एक्चुअली सर्किट में क्या एलिमेंट्स होने चाहिए। मतलब ऑब्वियसली एल और सी तो होगा, बट एल कहाँ लगना चाहिए, सी कहाँ लगना चाहिए, नंबर ऑफ एल कितने होने चाहिए, नंबर ऑफ सी यानी number of inductors, number of capacitors, well all these things will be decided by this following or owing the concepts of Barkhausen criterion, ठीक है। तो ये आपका जरूर ध्यान में रखना है। Now so all right, now let us actually draw the circuit diagram of LC phase LC oscillator, right. तो LC oscillator का सर्किट डायग्राम अगर मैं बनाऊं तो इसी को फॉलो करूंगा, इन्वर्टिंग एम्पलीफायर बनाऊंगा, उसके बाद LC ट्यून्ड सर्किट बनाऊंगा, राइट। ओके, एक बात यहाँ पे बता दूं कि आपका जो इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है वो भी 180 डिग्री का फेज शिफ्ट दे रहा है, यानी ए जो आपका जो गेन होगा ये भी एक रियल नंबर होगा, ठीक है। ये मैथमेटिकल बातें हैं इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि बाद में जब हम एनालिसिस करेंगे या फ्रीक्वेंसी का डेरिवेशन करेंगे, जो भी कंडीशंस को हम यहाँ पे अवेल करने वाले हैं या यूटिलाइज करने वाले हैं, वहाँ पे हम देखेंगे कि A has to be a real number and beta has to be a real number as well, इसको भी रियल नंबर होना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि दोनों मेन रीजन इसका क्या है, 180 डिग्री जब कोई फेज देता है तो वो रियल होता है, 90 डिग्री देगा तो प्योर इमेजिनरी होता है। ये सब चीज़ें already I have covered on the in the last class. तो इनके रियल होने का एक हम कंडीशन होगा और इस कंडीशन को यूज करेंगे अपने सिंप्लीफिकेशन या जो भी डेरिवेशंस करने वाले उसके लिए। तो ये नोट कर लेते हैं।
ऑलराइट, सो हम लोग ड्रॉ करने वाले हैं। सबसे पहले मैं बनाऊंगा इन्वर्टिंग एम्पलीफायर, ठीक है। तो इन्वर्टिंग एम्पलीफायर हमारा कुछ ऐसा दिखता है, एक ऑप एम्प को यूज किया जाता है यहाँ पे सिंपल, और यहाँ पे एक इन्वर्टिंग टर्मिनल होता है, एक नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल होता है, इन्वर्टिंग टर्मिनल और नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल, और यहाँ से लेते हैं हम लोग आउटपुट। <clears throat> इन्वर्टिंग एम्पलीफायर कैसे होता है, यहाँ से एक फीडबैक जाता है, आरएफ जिसको रेजिस्टेंस यूज कर सकते हो आप, उसके बाद ये चला जाता है आपके इन्वर्टिंग वाले एंड पे, और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा के नॉर्मली यहाँ पे आपका एक इनपुट दिया जाता है, यहाँ पे एक इनपुट सप्लाई दिया जाता है। तो ये तो आपका एम्पलीफायर का पार्ट हो गया, यहाँ से मिलता है आपका आउटपुट। ये हो गया आपका एम्पलीफायर वाला पार्ट, बना दिया मैंने एम्पलीफायर वाला part. Inverting amplifier is ready. हाँ सॉरी, इसको ग्राउंड कर देते हैं, कंप्लीट नहीं था, ये ग्राउंड हो गया। Your non inverting terminal will be grounded and through the inverting terminal you will be applying और सप्लाइंग सर्टेन इनपुट। बट oscillator का कॉन्सेप्ट क्या कहता है, हम इनपुट नहीं देते हैं, हम आउटपुट को ही ले लेते हैं और एक फीडबैक नेटवर्क के माध्यम से, यहाँ पे कोई फीडबैक नेटवर्क रहेगा, अभी मैं बनाऊंगा फीडबैक नेटवर्क, एक फीडबैक नेटवर्क के माध्यम से, एक फीडबैक नेटवर्क के माध्यम से हम लोग इसको दे देते हैं इनपुट में, राइट। यहाँ से आपने लिया और इसको दे दिया आपने इनपुट में। So this is your almost completed LC oscillator. अभी फीडबैक के बारे में बात नहीं किया मैंने, बट ऐसा ही कुछ दिखेगा फीडबैक में। मैं ड्रॉ करूंगा, I show you the box के अंदर क्या है, एक सस्पेंस अभी मैं दिखाऊंगा अंदर में क्या बनाऊंगा, but this is almost complete. ये जो मैंने लिखा है यहाँ पे आईपी, इसको हटा देता हूँ क्योंकि मैं इनपुट अलग से कुछ नहीं दे रहा हूँ। मेरा जो वोल्टेज आउटपुट है that is actually getting feedback, वही जा रहा है एज एन इनपुट, वही वापस जा रहा है। अब मैं इसको ड्रॉ करने वाला हूँ आपको बॉक्स, यहाँ पे क्या होगा देखिए, इस बॉक्स के पास मैं क्या ड्रॉ करने वाला हूँ, एक एलसी ट्यून सर्किट बनाऊंगा, इन जनरल बनाऊंगा, यानी कि इन जनरल का मतलब है कि मैं एल और सी को एम्प्लॉय करने वाला हूँ, इंडक्टेंस और कैपेसिटेंस को एम्प्लॉय करने वाला हूँ, यूज करने वाला हूँ। लेकिन मैं कहाँ कैपेसिटेंस दूँ, कहाँ इंडक्टेंस दूँ, कितने नंबर ऑफ कैपेसिटेंस दूँ, कितने नंबर ऑफ इंडक्टेंस दूँ, ये मैं अभी डिस्क्लोज नहीं करूँगा क्योंकि मैं स्पेसिफाई नहीं कर रहा हूँ कि ये LC Oscillators तो है ऑब्वियसली, बिकॉज एल और सी का यूज करूंगा, लेकिन वो LC oscillator could be Hartley type of oscillator, could be Colpitts type of oscillator. तो हार्टले और कॉलपिट को मैं कॉमन तरीके से कॉमन सर्किट डायग्राम में इंटरप्रेट कर रहा हूं एक तरह से। तो what I am actually trying to tell you, वो डायग्राम से क्लियर हो जाएगा वो बात। तो देखिए मैं एक डिफरेंट कलर ले लेता हूँ, यहाँ पे मैं क्या करूँगा, इस तरह से मैं सर्किट को यहाँ पे लगाने वाला हूँ फीडबैक नेटवर्क। तो एक तो मैं क्या करूँगा, डायरेक्टली इनके बीच में एक एलिमेंट लगाऊंगा। वो एलिमेंट कुछ भी हो सकता है, कुड बी योर इंडक्टेंस भी हो सकता है, यहाँ पे कैपेसिटेंस भी हो सकता है, ठीक है। अगर ये इंडक्टेंस हुआ तो इस पूरे सर्किट, पूरे इस टैंक सर्किट का नाम बदल जाएगा और इसलिए पूरे इस Oscillator का नाम बदल जाएगा, क्योंकि Oscillator का नाम डिपेंड करता है इसके फीडबैक नेटवर्क के ऊपर, राइट। तो यहाँ पे मैं कुछ दूंगा, उसके बाद यहाँ पे दो एलिमेंट्स लगाऊंगा, दोनों एलिमेंट्स फिर से कुछ भी हो सकते हैं, दोनों मेरे एलिमेंट्स इंडक्टेंस हो सकते हैं, दोनों एलिमेंट्स कैपेसिटेंस हो सकते हैं, I don't know, ठीक है। और इन दोनों को कनेक्ट करूंगा बीच में और यहाँ पे दे दूंगा इसकी एक कॉमन अर्थिंग। तो यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे तीन एलिमेंट्स लगाऊंगा। अभी मुझे नहीं पता कि इसके अंदर क्या है, तो मैं एक जनरल नाम देने वाला हूँ, जेड वन, नंबरिंग कर दूंगा जेड टू और इसका नाम दे दूंगा जेड थ्री, ठीक है। तो जेड वन आपका कुछ भी हो सकता है, जेड टू आपका कुछ भी हो सकता है, जेड थ्री आपका कुछ भी हो सकता है। So in general your Z Z one could be J X one, J X two, J X three. अब एक्स क्या है? कैपेसिटिव रिएक्टेंस भी हो सकता है, इंडक्टिव रिएक्टेंस भी हो सकता है, कैपेसिटिव रिएक्टेंस भी हो सकता है, इंडक्टिव रिएक्टेंस भी हो सकता है, capacitive as well as inductive, inductance, inductive मतलब कुछ भी हो सकता है। That will be disclosed at the end of this whole analysis. अभी एक सस्पेंस है आपके लिए कि एक्स वन में क्या है, एक्स टू में क्या है, एक्स थ्री में क्या है, but in general your L C tuned circuit will be this, ठीक है। तो एल भी हो सकता है, सी भी हो सकता है। यहाँ पे जो आप मैं बताना चाहता हूँ, आप में भी आप इसको अगर डिस्क्लोज करूँ, एक आइडिया देता हूँ कि इन दोनों में inductor हो सकता है, ये अर्थ, और यहाँ पे capacitor हो सकता है, है ना। देखो मैं वही चीज़ बनाया हूँ, मे भी ऐसा हो सकता है, I am not claiming कि ऐसा है ये, अभी ये तो डिस्कशन के लास्ट में पता चलेगा। या हो सकता है कि इसकी जगह पे ऐसा कुछ डिस्क्लोज हो हमारा, जब डिस्क्लोजर इसका होगा तो कुछ ऐसा भी हो सकता है, है ना, या कुछ ऐसा भी हो सकता है। कैसा? मे भी ऐसा हो कि यहाँ पे भी कैपेसिटेंस हो, यहाँ पे भी कैपेसिटेंस हो, और उसके बाद यहाँ पे इंडक्टेंस हो, मे बी, ठीक है। इसका नाम मैंने जो जेड वन रखा है, इसका नाम जेड टू रखा है, इसका नाम जेड थ्री रखा है। तो इस तरह से कुछ हो सकता है, it could be something like this. So ये एक जस्ट आपको एक प्री, है ना, प्री कंसेप्ट आइडिया दे रहा हूँ, ऐसा कुछ अभी जरूरी नहीं कि ऐसा होगा या हो भी सकता है, तो अभी इस पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। बस आपके जो मन में बहुत सारे विचार हो सकता है उमड़ रहे हो, उसके लिए मैंने आपको ये दिखा दिया है, ठीक है। Now let us focus, refocus on this circuit. So अब इसकी एनालिसिस हम करने वाले हैं। अब आपको अच्छा अच्छा समझ में आएगा कि ये आपका ए गेन देगा और आपका ये बीटा फीडबैक फैक्टर देगा, ठीक है। तो अब इसका अगर मैं इस होल इसका एक इक्विवेलेंट सर्किट एनालिसिस करूं गेन वगैरह का, क्योंकि मेरा टारगेट क्या है, A B as well as A B के ऊपर एनालिसिस करना। तो इसके लिए मैं एक, एक इक्विवेलेंट सर्किट ड्रॉ करने जा रहा हूँ। देखिए ये जो अभी मैंने बनाया अभी सर्किट डायग्राम, उसका एक इक्विवेलेंट सर्किट का सर्किट को कैसे मैं ड्रॉ करूंगा। तो इक्विवेलेंट सर्किट क्या होता है ओपन में नॉर्मली ये हो गया आपका माइनस प्लस, क्योंकि आपका इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है तो माइनस से गेन से दिखाऊंगा, थोड़ा सा इसको क्लियर कर लिया जाए तो माइनस गेन, इसलिए माइनस ऊपर आ गया है क्योंकि इसका इन्वर्टेड मिलता है गेन। ए बी नॉर्मली जो एक ओपेम का गेन है, वोल्टेज गेन ए बी से दिखाया जाता है। Input voltage, although I not actually giving an input, but हम उसको अभी फिलहाल कंसिडर करेंगे इस इक्विवेलेंट सर्किट में, ठीक है। और यहाँ से ये वोल्टेज आएगा, थोड़ा सा इसको हो सकता है कुछ आउटपुट इंपिडेंस सफ़र करना पड़े, एक्सपीरियंस करना पड़े, तो आउटपुट इंपिडेंस आर नोट दिखाऊंगा।
और यहाँ पे आपका आउटपुट मिलने वाला है। लेकिन आप आउटपुट में क्या कनेक्ट करके रखो, ये इतना सारा सर्किट, एक LC circuit लगा के रखो। तो इस LC circuit को मैं यहाँ पे ड्रॉ करने वाला हूँ। देखिए LC circuit को यहाँ पे ड्रॉ करने जा रहा हूँ मैं, लेकिन इस ड्राइंग को ध्यान समझिएगा, गलती ना कर दे कि मैं, मैं इसको वर्टिकली ड्रॉ करने वाला हूँ, क्योंकि मेरा एनालिसिस थोड़ा इजी होगा और, और ब्रॉडर एक्सपोजर मिलेगा आपको, इस सर्किट के साथ इंटरेक्शन ज़्यादा हो पाएगा। तो देखिएगा जेड थ्री ध्यान से समझिए, यहाँ पे मैं यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ आपको कि जेड थ्री एक वो एलिमेंट है। देखिए पोजीशंस कभी इंटरचेंज मत करिए गलती से कि जेड वन यहाँ लगा दिया, जेड टू वहाँ, क्या फर्क, ऐसा फर्क पड़ता। मैंने नाम नंबरिंग इसीलिए दिया, लास्ट में मैं जेड वन में जो है वही यहाँ पे लगाऊंगा, जो जेड टू में वो पोजीशन उसकी फिक्स रहेगी। तो जेड थ्री का पोजीशन को ध्यान से मार्क करिए, आउटपुट साइड से कनेक्टेड होते हुए इनपुट साइड में गया है, ठीक है। अगर आप सीरीज पैरेलल को अच्छे से क्लियर है आपका कॉन्सेप्ट, तो देखिए जेड थ्री के साथ पैरेलल में Z, Z one Z two का कॉम्बिनेशन, ठीक है। बाद में बीच में अर्थिंग है उनके, लेकिन वो बाद में समझेंगे। लेकिन जेड थ्री जो है वो इनपुट से आउटपुट के बीच में है, जेड थ्री जो है वो इनपुट से आउटपुट के बीच में है। तो जल्दी से मैं ड्रॉ करने वाला हूँ जेड थ्री को सबसे पहले। देखिए तो सबसे पहले मैं क्या किया, यहाँ से मैंने लिया ऐसे करके, ये मेरा आउटपुट है, कहीं ना कहीं आपका यहाँ आउटपुट आ रहा है ना, तो जेड थ्री मैंने ये लिया और जेड थ्री को इनपुट से लेके ऐसे करके मैंने आउटपुट की तरफ, मतलब सॉरी आउटपुट से इनपुट की तरफ कनेक्ट कर दिया। आपका जेड थ्री क्या है, आउटपुट से इनपुट के बीच में कनेक्टेड है डायरेक्टली, तो मैंने जेड थ्री को आउटपुट से इनपुट के साथ कनेक्ट कर दिया, ठीक है। ओके सॉरी सॉरी इनपुट से मैंने जो कनेक्शन दिया वो थोड़ा सा गलत किया है, करेक्शन, लिटिल करेक्शन, ये यहाँ कनेक्ट कनेक्शन नहीं होगा, ये तो आपका एक बीच में एक है ना गेन दिखा रहा। इनपुट आपका जो इस तरह से जाएगा, ठीक है, सॉरी इनपुट इस तरह से जाएगा और आगे जाके आपके यहाँ से कनेक्टेड होना चाहिए, लेकिन ideally op amp offers infinite input impedance, इसलिए ओपन सर्किटेड दिखाया जाएगा। आपको लगता है कि ये सब क्या बना रहा हूँ, तो you can refer my op amp series, उसको रेफर करिए और क्लैरिटी मिलेगा कि किस तरह से ड्रॉ हुआ है, ठीक है। यहाँ पे गेन दिखाया जाता है, यहाँ आउटपुट इंपिडेंस दिखाया जाता है, यहाँ आउटपुट का लोड दिखाया जाता है, यहाँ आउटपुट का लोड है कहीं ना कहीं, अभी कंप्लीट नहीं है, मैंने इसको बताऊंगा अभी। और ये जो है वो इनपुट साइड होता है, but input side is not connected with this gain because infinite क्या होता है, इनफाइनाइट इनपुट इंपिडेंस की वजह से। इसका मतलब ये भी कह सकते हो कि यहाँ से जो करंट जा रहा है वो जीरो माना जाता है, ये जो करंट है वो जीरो है, आपको ये सब ओप एम्प में याद आ रहा होगा, ठीक है। थोड़ा सही से लिख दूँ इस चीज़ को, जो करंट है वो जीरो है, ठीक, इज इक्वल टू जीरो, ठीक है, equals to zero equals to zero, ये करंट आपका equals to zero, input current to the op amp is always zero. Okay, ये मेरा डायग्राम हो गया। अभी मैं जेड थ्री वाला बात कंप्लीट नहीं किया था। ये जो फीडबैक नेटवर्क आपने लगाया है कहीं ना कहीं, ये वाला जो आपने लगाया है, ये जो आपने ड्रॉ किया, ये आउटपुट से कनेक्टेड है, तो जेड थ्री मैंने ड्रॉ कर दिया है। दिस सी आपका आउटपुट से कोई लोड अलग से कनेक्टेड नहीं, इसका मतलब this is itself acting as a load for this output voltage, ठीक है। अब देखिए ध्यान से देखिएगा, अब आपका क्या हो रहा है, Z1 को ध्यान से देखिए, Z1 का एक एंड अर्थिंग पे है और दूसरा एंड इनपुट साइड में है। Z1 का एक एंड अर्थिंग पे है, Z1 का एक, देखिए Z1 मैं यहाँ पे आपको दिखाऊंगा तो समझ में आ जाएगा। ये, ये Z1 मैंने ड्रॉ किया, दिस इज Z1, इसका एक एंड अर्थ कर दिया और दूसरा एंड ध्यान से देखिए इनपुट की तरफ जा रहा है ना। Z1 का एक एंड अर्थिंग है और दूसरा एंड इनपुट की तरफ जा रहा है, है ना। I want to re-emphasize Z1, this is Z1, इसका एक एंड अर्थिंग पे है और दूसरा एंड इनपुट की तरफ जा रहा है, दूसरा एंड इनपुट की तरफ जा रहा है, तो मैंने वो ड्रॉ किया। ओके, इस डायग्राम में दिस येलो वाला जो सर्किट डायग्राम है, this is I have drawn it, I have drawn it deliberately to show you the feedback network. यहाँ पे फीडबैक नेटवर्क के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने ऐसे ड्रॉ किया, but why I am drawing here on for my own convenience, because यहाँ पे मैं एक इस जो आउटपुट यहाँ से ले रहे हो इस एम्पलीफायर का, उसका लोड के सेंस में, लोड के रूप में इसको मैं ड्रॉ करने की कोशिश कर रहा हूँ एज ए लोड, बिकॉज मैं हैबिचुएटेड हूँ लोड एनालिसिस करने के लिए, ठीक है। तो see now what I am going to do, Z3 मैंने ड्रॉ कर दिया और Z1 मैंने ड्रॉ कर दिया। अब ध्यान से देखिए कि Z2 कहाँ कनेक्टेड है। Z2 का दूसरा एंड अर्थिंग के साथ है और एक एंड अर्थिंग के साथ है, दूसरा एंड Z3 के साथ या आउटपुट के साथ है ना कनेक्टेड है। तो कह सकता हूँ कि ध्यान से देखिएगा यहाँ पे क्या करने वाला हूँ मैं, Z2 हो गया, सॉरी Z2 हो गया, not Z1, this is Z2, Z1 तो ऑलरेडी करेक्ट ड्रॉन है मेरा। ये मैंने लिया Z, ये मैंने लिया Z2, ठीक है, Z2 को मैंने यहाँ लिया और एक एंड इसका वही इधर से आउटपुट से कनेक्ट कर दिया है, या ये कह सकते हो ये दोनों कॉमन टर्मिनल है, जो Z3 से भी कनेक्टेड है, Z2 से भी कनेक्टेड है, और दूसरा टर्मिनल अर्थिंग से दे दिया। तो अर्थिंग इसको भी दूंगा और अर्थिंग ये भी है, तो यानी कि ये दोनों टर्मिनल कॉमन होंगे, कॉमन होकर अर्थ हो जाएंगे। अब तो इन दोनों को मैं क्या करूंगा, दोनों को कॉमन टर्मिनल बनाऊंगा। I have made it a common terminal and given the earthing. मैंने बहुत टाइम लिया इसको ड्रॉ करने में, सो दैट गलती ना हो और इसके एनालिसिस को समझे आप। अब ध्यान से देखिए, Z2 is parallel with this, अभी मैं समझाऊंगा, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, फिर से रिवाइज कर लेते हैं। Z3 मेरा कनेक्टेड है आउटपुट से इनपुट के बीच, यस Z3 मेरा कनेक्टेड है, देखिए यहाँ पे, यहाँ से Z3 मेरा यहाँ से यहाँ, ठीक है, यहाँ से इसके बीच, ये मेरा आउटपुट साइड है, ये मेरा इनपुट इधर से जा रहा, मतलब ये इनपुट वाला साइड है। तो आउटपुट से इनपुट के बीच कनेक्टेड Z3 करेक्ट है, Z3 ठीक है, Z3 करेक्टली मेरा ड्रॉ हो गया। Z1 क्या है, आउट इनपुट और अर्थिंग के बीच। Z1 क्या है, इनपुट, इधर इनपुट साइड है ये, और ये अर्थिंग साइड है, यानी कि Z1 भी मेरा करेक्टली कनेक्टेड है। Z2 मेरा क्या है, आउटपुट साइड है इधर, और इधर में क्या अर्थिंग साइड, तो देखिए इधर में आउटपुट साइड से कनेक्टेड है और इधर में अर्थिंग साइड से कनेक्टेड है, यानी कि Z2 भी मेरा करेक्ट है, तीनों करेक्टली कनेक्टेड मैंने कर दिया। अब यहां से यहां तक का जो आपका यहाँ से अर्थिंग के बीच का जो है, यही आपका क्या है, लोड है एक तरह से देखा जाए तो, पैरेलल कनेक्शन बिटवीन। अभी अब यहाँ से पैरेलल की सीरीज समझ लीजिए, ये जो मैंने येलो लाइन दिखाया है ये जा रहा है इनपुट की साइड, करंट जाना चाहिए यहाँ से, लेकिन मैंने क्या बोला कि इनपुट साइड पे इंपिडेंस बहुत बहुत इन्फिनाइट होने की वजह से ये करंट जीरो होता है, इसलिए इसको ओपन सर्किट आप मान सकते हैं, इसलिए you can ignore this line. ये जो लाइन है इसको इग्नोर कर दो। तो आप ध्यान दो, खाली इस पर आप ध्यान दो, अगर आप इस पर ध्यान दो अगर, ठीक है, if you pay attention on this at least, then Z one Z one Z three series में है, यानी जेड वन जेड थ्री यानी जेड थ्री जेड वन भी कह लो उसको, Z one Z three series में है और उसके साथ पैरेलल में है Z two. What I am saying कि Z one is in series with Z, ठीक है, क्या लिख दिया मैंने यहाँ पे, Z one not Z eleven, this is Z one, sorry for that. So ये जो जेड वन है और ये जो जेड थ्री है ये आपका सीरीज में है, है ना, तो जोड़ दिया मैंने। और ये टोटल जो सीरीज कॉम्बिनेशन है जेड वन जेड थ्री का, जेड थ्री जेड वन या जेड वन जेड थ्री कह लो, वो जेड टू के साथ पैरेलल कॉम्बिनेशन बना रहा, और यही आपका होल आपका एज ए इंपिडेंस काम कर रहा है एज ए जेड एल, मतलब लोड, और वो लोड आपकी इस आउटपुट को मिल रहा है। ये आपका इक्विवेलेंट सर्किट है। Although it was an oscillator circuit, but I have drawn it as an amplifier and I have taken this feedback network as the load for this output voltage, और ये एनालाइज मैंने किया। तो यहाँ से हमने क्या देखा, अब देखिएगा कि यहाँ से हमने ये देखा कि अब इसका एक सिंपल श्रिंक पार्ट बनाऊं, श्रिंक कर दूं इसको, तो मैं इसको श्रिंक करके ऐसे दिखाने वाला हूं, देखिएगा ध्यान से। ये मैंने माइनस लिया, प्लस लिया, आपका ए भी यहाँ पर है और वी आई भी यहाँ पे है, और ये आपका एक तरह से, ठीक है, ये वाला मैंने को दिखाना चाहिए था, ये जो पार्ट है एक्चुअली ये ग्राउंडेड रहता है, उसी तरह से यहाँ पे ग्राउंडेड रहेगा। और ये जो हो गया आगे जाके एक आर नोट्स आपका आउटपुट है, और यहाँ पे जो मैं ड्रॉ करने वाला ये ध्यान देने वाली बात हो गई, ये अब हो गया आपका जेड एल, ठीक है, और ये भी हो गया अर्थ। बस सिंपल समझिए इस बात को, और इसी के अक्रॉस आपका आउटपुट अवेलेबल है, है ना। ये जेड एल आपका है, और जेड एल की वैल्यू क्या है, Z one plus Z three आपके सीरीज में है और उसके साथ पैरेलल में आपका जेड टू है। तो अब आपका जो आउटपुट होगा सिंपल है, यहाँ से यही वाला आउटपुट आपका इस रेजिस्टेंस और इस लोड में बटेगा, तो बंटवारा करिए इसको, ठीक है। अच्छा, minus will be always there because minus inverted voltage आपको मिलेगा, तो A V into V I ये वोल्टेज है आपका, ठीक है, ये वोल्टेज है, इंटू जेड एल को कितना मिला वो लिखने वाला हूँ, divided by R naught plus Z L में ये डिवाइड हुआ है तो इसको भी मैं लिखूंगा, है ना।
तो यहाँ से आपका जो एक्चुअल गेन है वो देखिए निकलने वाला है। गेन क्या होता है? Gain is your output voltage. Gain जो होता है वो होता है something like this, V output by V in, very simple है ना, ये होता है। तो यहाँ से ए निकालो आप, तो ए का मतलब हो गया आपका V naught by V in, यानी कि ये वाला जो वी इन है वो नीचे आ जाएगा इसके, तो उधर क्या बच जाएगा, minus A V into Z L divided by R naught plus Z L. इसको आप नोट करके रख लो, बाद के एनालिसिस के लिए काम आने वाला है, ठीक है। सो येलो कलर में ऑलरेडी है, note, okay still for you I will, इसको मैं नोट करके ऐसे रख लेता हूँ, ठीक है। इसको हमने कर लिया नोट। अब देखिए फीडबैक नेटवर्क का एक इंडिपेंडेंट एनालिसिस करते हैं, ठीक है। Analysis of analysis of feedback stage, feedback part या फीडबैक स्टेज का एनालिसिस अगर हम करें तो फिर से वही चीज़ मैं ड्रॉ करने वाला हूँ। देखिए ध्यान से, आपका कहीं ना कहीं आपका वी आउटपुट है यहाँ से, और वी आउटपुट आपने लिया और आपके वी आउटपुट जो है सबसे पहले वही चीज़ आपका जेड थ्री पे गया, ठीक है। मैं इसको ऐसे भी लिख देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं, जेड थ्री हो गया। उसके बाद अगला पार्ट जो है आपका जेड वन का है, तो जेड वन पे गया। यही चीज़ मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, देखिएगा जेड थ्री आउटपुट जो आपका है, ठीक है, विजिबिलिटी के लिए मैं इसको यूज कर इसको हटा देता हूँ आपके लिए फिलहाल। तो आउटपुट आपका जेड थ्री पे गया और उसके बाद पॉइंट्स आगे इनपुट की तरफ जा रहा है, लेकिन फिर ये जेड वन से गया, अर्थिंग हुआ, तो इसी को मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। I am just redrawing this, so many explanations इसके ऊपर हो चुके हैं। और ये हो गया आपका अर्थिंग के साथ, उसी के साथ पैरेलल में आ रहा है ये आपका जेड वन है, ठीक। उसी के साथ आपका पैरेलल में है ये जेड टू, और ये भी आपका आगे जाके इसके साथ कॉमन तरीके से यहाँ पे हो गया है अर्थिंग। और यहाँ से ही एक तरह से आप ले रहे हो आपका, और अर्थ के बीच में हमेशा कोई लिया जाता है, तो यहाँ आपका जो एक तरह से देखा जाए तो आपका इन जो आउटपुट है, मैं ऐसे ड्रॉ करूँ तो बेटर होगा, समझ लीजिए इस बात को अच्छे से कि आपका आउटपुट आपका ऊपर से आ रहा था अर्थ के रेस्पेक्ट में, कुछ उसको मैं ऐसे ड्रॉ कर सकता हूँ कि ये आपका आउटपुट आ रहा था, ठीक है। या इसको सिंपल करने के लिए मैं यहीं से ड्रॉ कर लेता हूँ, see what I am saying, इसको मैं यहाँ से हटा दिया और डायरेक्टली मैं एक लाइन खींचा यहाँ से। तो ये समझिए कि आपका आउटपुट था जो कि Z2 के अक्रॉस आया था, उसी Z2 के पैरेलल में आपका Z3 और Z1 है, और Z3 Z1 को जो वोल्टेज मिला उसमें से फिर Z1 को Z1 से आप लेके VF को गए। तो यानी कि आपका जो बीटा है मैं उसकी एनालिसिस कर रहा हूँ, हमने एक एक ही एनालिसिस कर दिया यहाँ पे, अब हम बीटा की एनालिसिस कर रहे हैं। तो बीटा के एनालिसिस का मतलब Z2 के अक्रॉस का ही वोल्टेज एक्चुअली आपका आउटपुट का वोल्टेज है, अगर आप सब समझे तो, है ना। और वही वोल्टेज Z2 के पैरेलल में ही ये तो कनेक्टेड है, है ना, ये तो इसके पैरेलल में ही है, ये पॉइंट और ये पॉइंट इसी के साथ ये भी कनेक्टेड है, इसी के साथ ये कनेक्टेड है, इसी के साथ ये कनेक्टेड है, तो पैरेलल है। So I am what I am saying कि Z2 के साथ, this is Z2, Z2 के साथ क्या पैरेलल है, Z1 plus Z3, ये पैरेलल है, ऑब्वियसली ये चीज़ पैरेलल है, तो दोनों का वोल्टेज बराबर होगा, यानी कि पैरेलल में ये एक रेजिस्टेंस ये है R1 और ये एक रेजिस्टेंस ये है R2, इनको पैरेलल कनेक्शन कर दिया, तो इसका मतलब क्या हुआ, वोल्टेज तो दोनों का बराबर होगा, R1 का वोल्टेज R2 का वोल्टेज तो बराबर होगा, ठीक है, सिंपल है। तो मैं बहुत बेसिक और रूडिमेंट्री बातें भी आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ यहाँ पे। So simple to say that the voltage across this Z2 will be will be equal to voltage across this Z1 plus Z3, है ना, इसके अक्रॉस का बराबर होगा। तो मैं सिंपल कर दूं अगर बात को कि VF के अक्रॉस का वोल्टेज क्या होगा, ठीक है, या सिंपल अगर हम बात को कहें, इसको मैं यहाँ ना लिख के अब आपको बीटा की वैल्यू मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ, देखिएगा बीटा की जो वैल्यू होगी वो सिंपल होगी, Z1 के अक्रॉस का वोल्टेज ही है ना होगा, तो रेशियो जो बनेगा वो बनेगा Z1 divided by जो बटा है Z1 plus Z3 से, Z1 plus Z3, ये आपका बीटा होगा, ठीक है। तो बीटा को भी आप कर लो नोट, बीटा की वैल्यू ये हो गई, ए का वैल्यू भी हमने नोट कर लिया, बी का वैल्यू भी नोट कर लिया, ठीक है, ए का वैल्यू भी हमने नोट कर लिया, बी का बीटा का वैल्यू भी हमने नोट कर लिया। बीटा की वैल्यू क्या होगी, Z1 के अक्रॉस का वोल्टेज जो इसके थ्रू बटा है, ठीक है, मतलब V F divided by V naught की बात करें तो यही होगा Z1 divided by Z1 plus Z3। काफ़ी हमने वोल्टेज के ऊपर हमने काफ़ी वोल्टेंशियल डिवीजन का काम किया हुआ है, तो आई होप ये आपको क्लियर हो गया होगा। अब देखिए हमने ए मिल गया, हमें बी मिल गया, अब नाउ ए बी अगर हमें निकालने की कोशिश करें तो क्या होगा, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। ए की वैल्यू क्या है देख लेते हैं, minus A B Z L divided by something something, minus A B Z L, Z L क्या है नोट किया हुआ हमारे पास, जेड एल से डरना नहीं है, R naught plus Z L, ये आपका हो गया ए का वैल्यू, और बी का वैल्यू अभी हमने निकाला है, बीटा का वैल्यू, सॉरी बीटा का वैल्यू निकाला है हमने Z one divided by Z one plus Z three, Z one divided by Z one plus Z three, ठीक है, ये आपका हो गया बीटा का वैल्यू। थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, यहाँ से मैथमेटिक्स का हमारा शुरू हो गया है काम। Minus A V Z L का वैल्यू, अच्छा मैं सिंप्लिसिटी के लिए जेड वन को यहाँ लिख देता हूँ, जेड वन को यहाँ लिख दिया मैंने। उसके बाद देखिएगा जेड एल को इधर लिखूंगा, तो जेड एल को डायरेक्ट जेड एल को यहाँ लिखूंगा, लेकिन जेड एल की वैल्यू को मैं पुट करने जा रहा हूँ। जेड एल की वैल्यू क्या थी देखिएगा, जेड एल की वैल्यू थी ये जेड वन और जेड थ्री का सीरीज, उसके बाद जेड टू के साथ पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो एक बार इसको एक लाइन में लिख देता हूँ, Z L will be equal to series इसके साथ पैरेलल यानी कि प्रोडक्ट बाय सम, तो Z one plus Z three into Z two divided by Z one plus Z three plus Z two, ठीक है। तो ये हो गया आपका जेड एल का वैल्यू। तो जेड एल का वैल्यू यहाँ लिखने जा रहा हूँ, देखिएगा Z two into Z one plus Z three और नीचे में होगा, तो नीचे के लिए मैं ऐसे कर लेता हूँ क्योंकि जगह नहीं मेरे पास ज़्यादा, नीचे हो जाएगा Z one plus Z two plus Z three, ठीक है। मैंने जेड एल की वैल्यू लिखी है, ध्यान से देखिएगा, जेड एल की वैल्यू लिख दी है, कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। तो this is the whole value of Z, ठीक है। एक काम करते हैं, इसको इरेज कर लेते हैं और अपने हिसाब से एक लाइन बनाते हैं, ठीक है। एक लाइन यहाँ बनाया मैंने, और नीचे में क्या क्या मुझे लिखना है, R naught plus Z L. Z L मतलब फिर से सेम चीज, तो सेम चीज मतलब ये वाला Z two into Z one plus Z three divided by Z one plus Z two plus Z three, और ये होल मल्टीप्लाइड विद क्या है, Z one into Z three, तो ये whole Z one plus Z three मैंने मल्टीप्लाई कर दिया। अगर आप उसको सिंप्लीफाई करो तो ए इंटू बीटा का जो वैल्यू आएगा ऊपर में हो जाएगा minus A V Z one Z two, ये जेड वन ये जेड टू, और बाकी चीज़ों को सिंप्लीफाई करोगे तो ये चला जाएगा, इसके साथ मल्टीप्लाई ऊपर हो जाएगा तो ये कैंसिल हो जाएगा, फिर ये कैंसिल हो जाएगा और ये भी, ये भी कैंसिल हो जाएगा, तो आपको मिलेगा नीचे R naught into Z one plus Z two plus Z three, और इधर मिल जाएगा आपको ये वाला Z two into Z one plus Z three, ठीक है। अब इसको और सिंप्लीफाई करने की कोशिश करेंगे तो अब हम क्या करेंगे, मैंने क्या बताया था, जेड वन भी मेरा क्या हो सकता है, ये वाली वैल्यूज को हम क्या बताया था मैंने यहाँ पे, यस, जेड वन की वैल्यू जे एक्स वन हो सकती है, जेड टू की वैल्यू जे एक्स टू, मतलब अब इमेजिनरी नंबर्स होंगे obviously because they are inductive और कैपेसिटिव रिएक्टिव एलिमेंट्स होने की वजह से इसका एक्चुअल फॉर्म में लिखने जा रहा हूँ। Z itself is a complex value, Z का मतलब ये होता है कॉम्प्लेक्स नंबर। अब उसके अंदर में जे है तो अब उसको जे को लिखने वाला हूँ, तो मैं जेड वन की जगह पे जे एक्स वन लिखूंगा, जेड टू की जगह पे जे एक्स टू लिखूंगा, जेड थ्री की जगह पे जे एक्स थ्री लिखूंगा। अब जे के साथ हम डील करने वाले, जे मीन्स इमेजिनरी जैसे एंटिटी जो होता है उसके साथ डीलिंग करने वाले हैं। तो अगर इसी वैल्यूज में अगर मैं इसी के साथ में अगर पुट कर दूं ए वी तो लिखूंगा, माइनस ए वी तो लिखूंगा, तो माइनस ए वी लिख देते हैं, माइनस ए वी लिख दिया मैंने। उसके बाद क्या है, Z one into Z two, तो Z one into Z two की जगह लिखूंगा J X one into J X two, ठीक है। और नीचे में भी उसी तरह से कुछ करने वाला हूँ मैं, are note, are note और ब्रैकेट में क्या है मेरे पास, Z one plus Z two plus Z three, मतलब J X one plus J X two plus J X three, ठीक है, ये लिख दिया मैंने। प्लस यहाँ पे क्या है, Z two into Z one plus Z three, तो इसको लिखूंगा J X two into J X one plus J X three. मैंने सिर्फ कुछ नहीं किया है, जेड की जगह पे सारी चीज़ें लिख दी। एक और स्टेप, सॉरी ये जेड वन की वैल्यू नहीं थी, ये तो ए बी की वैल्यू थी, मैंने क्या लिखा है यहाँ पे, सॉरी फॉर दैट, ये है मेरी ए बी की वैल्यू है ना, ए बीटा की वैल्यू है मेरी ये, ठीक। इस तरह से कुछ चल रहा है। अब हम क्या करेंगे, एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं, A beta is equal to, अब देखिए ये जे और ये जे, ऊपर का जे का बात कर रहा हूं मैं, मल्टीप्लाई हो तो बन जाएगा जे स्क्वायर, और जे स्क्वायर बन जाएगा माइनस वन, और ये माइनस वन, तो माइनस माइनस मिलके प्लस हो जाएगा, तो ऊपर में लिखूंगा A B into X one into X two simply, और नीचे हो जाएगा, नीचे लिखूंगा मैं, देखिएगा <clears throat> ये जो जे है बाहर में एक और अंदर में भी जे है, ये जे बाहर आएगा तो जे स्क्वायर बन जाएगा, तो माइनस जे बन जाएगा, माइनस वन बन जाएगा, तो इसको माइनस लिखूंगा, उसके बाद एक्स टू लिखूंगा, अंदर में X one plus X three लिखूंगा, राइट। और ये हो जाएगा मेरा as it is, J J को बाहर निकाल लेते हैं, जे कॉमन निकालेंगे तो हो जाएगा J into R into X one plus X two plus X three, right. ये हो जाएगा मेरा कहानी में, ये हो जाएगा। नाउ अब यहीं से मैं शुरू करूंगा अपने इस कंडीशंस को यूज करना। मैंने कहानी की शुरुआत में बताया था, what I told tell, tell you कि ये जो है रियल है, इस इसलिए रियल होने का मतलब क्या होता है, जे नहीं होना चाहिए, तो जे फैक्टर नहीं होना चाहिए, ठीक। तो जे फैक्टर नहीं होने का कंडीशन क्या है समझिएगा। ऊपर में तो मेरा ये अपने आप में दिख रहा है कि रियल है, ठीक है, इसको अलग कलर से आपको बता दूं कि what I can see is कि ऊपर में तो मेरा रियल है, तो मैं चाहता हूं कि अगर ये रियल हो, if I want that this whole A B should be real, अगर ये मेरा रियल होगा, इसके लिए ये तो रियल है मेरा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। This also looks like real, क्योंकि जे का पार्ट का ऑलरेडी मैं एनालिसिस कर चुका हूँ, ये भी मेरा रियल है। यहाँ पे जे मेरा दिख रहा है, I am left with J only here, so यही लोचा है, यानी कि ये मेरा, इसको अगर मैं जीरो कर दूँ तो मेरा कंप्लीट रियल बन जाएगा, ठीक है। तो इसको मैं करने वाला हूँ ये वाला, मैं जे को तो जीरो, जे तो पक्का, और आर को आर नोट है ना, ये तो ये आर नोट है, ठीक है, आर नोट को मैंने गलती से आर लिख दिया था। तो कहने का मतलब ये है, ये आर नोट है, कहने का मतलब सिंपल समझ लो आप कि X one plus X two plus X three ये जीरो होना चाहिए, तीनों जोड़ के जीरो होना चाहिए, दिस शुड बी जीरो. और अगर ये जीरो होगा इसका मतलब ये है कि X one plus x three, x one plus x three मैं क्यों लिख रहा हूँ बताऊंगा आपको, is equal to minus x two लिख सकता हूँ, क्योंकि यहाँ पे देखिए x one plus x three है, इसलिए उस हिसाब से मैंने सजाया। X one plus x three is equal to is equal to minus x two लिख सकते हैं, और इसके बदले में ये लिखूंगा आप देखिए सवाल में, तो यहाँ पे मेरा हो जाएगा A into beta equals A V x one x two divided by, ये जो है ये तो जीरो कर दिया, इसके बदले में लिखूंगा माइनस एक्स टू, और फिर इसके बदले में फिर लिखूंगा माइनस एक्स टू, है ना, समझिए minus x two just for this focus here, ये तो मेरा जीरो हो गया, यहाँ पे माइनस एक्स टू है और x one plus x three है, तो इसके बदले में फिर से माइनस एक्स टू लिखूंगा, ये वाला माइनस एक्स टू, इसलिए minus x two into minus x two मतलब एक्स टू का स्क्वायर हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, एक्स टू का स्क्वायर हो जाएगा। तो एक्स टू का स्क्वायर लिख सकते हैं, आपके लिए लिख देता हूँ मैं ये बात, यहाँ का लिख सकता हूँ मैं एक्स टू का स्क्वायर, स्क्वायरिंग है, लेकिन ऊपर में भी एक एक्स टू है, नीचे में भी एक एक्स टू है, तो ये x two x two cancel हो जाएगा, तो ये बन जाएगा ए वी इंटू, ऊपर का एक्स टू तो खत्म, ऊपर में सिर्फ एक्स वन बचेगा और नीचे में सिर्फ एक एक्स टू बचेगा। तो हमने क्या देखा, ए बी का वैल्यू जो है वो A V into x one divided by x two, ये कर लो मार्क, ठीक है, ये मुझे मिला, ठीक है। सो यहां तक तो मुझे मिल गया। अब एक और चीज देखो, हमने ए का वैल्यू क्या निकाल के रखा पहले से, ए का वैल्यू हमने निकाल के रखा था something like A V into Z L divided by Z L plus R naught, but ideally आपका आइडियल ओपेम में आर नोट की वैल्यू तो आपकी जीरो होती है, आउटपुट इंपिडेंस जीरो होता है, तो उससे क्या हो जाएगा, आपका ए का वैल्यू जो है वो ए वी के बराबर ही हो जाएगा, है ना, जो उसका इंटरनल गेन है वही उसका गेन है। देखिए जेड ये आर नोट जीरो हो जाएगा तो Z L Z L cancel हो जाएगा, तो ए वी मिल जाएगा। इस हिसाब से ए की वैल्यू अगर ए वी है, ठीक है, ए की वैल्यू अगर ए वी है, और एक चीज़ देखिए यहाँ पे ए वी, ए वी का ए बीटा की value A V into x one by x two है, राइट। तो <clears throat> see this what I can say is कि ए वी की वैल्यू ए है, या वही बात है कि ए वी की वैल्यू ए है, यानी कि ए इंटू बीटा की वैल्यू लिख सकते हैं ए, ए वी के बदले में ए लिख दिया मैंने, x one by x two लिख दिया, और ए कैंसिल हो जाएगा तो बीटा की वैल्यू आपकी आ गई x one by x two. तो ये बीटा की वैल्यू आपको मिल गई। और ये बीटा एक फीडबैक फैक्टर है, एक रेशियो है, एक सिंपली एक फैक्टर है, है ना, एक रेशियो है, इस बात को जरूर समझे आप, राइट। और कंडीशन के हिसाब से कंडीशन क्या कहता है कि ए बी की वैल्यू वन होनी चाहिए। अगर बीटा की वैल्यू है आपकी x one by x two, तो इसका मतलब ए की वैल्यू आपकी x two by x one होनी चाहिए, है ना। सिंपल चीज़ों को बहुत जल्दी से लिख रहा हूँ मैं कि ये तो कंडीशन है, बारखाउसेन क्राइटेरिया है। तो बीटा की वैल्यू अगर x one by x two है तो ए की value x two by x one होनी चाहिए, तो ये तो ठीक है। बट हम लोग अब चलते हैं बीटा पे एनालिसिस का, समझिएगा इस बात को कि बीटा की जो वैल्यू है उस पर फोकस करते हैं। X one by x two है, इस वैल्यू से हम क्या फोकस करने वाले हैं, देखिएगा बीटा की जो वैल्यू है x one by x two है, ये क्या इंप्लाई करता है, ठीक है, इंप्लाइज, ये क्या इंप्लाई करता है इसको समझिए, बहुत ध्यान समझिएगा कि सपोज अब मैं एक आपको एजम्पशन देता हूँ इंट्यूशनल अंडरस्टैंडिंग कि मान लीजिए कि मान लीजिए जस्ट सपोज कि x1 एक क्या है, एक इंडक्टिव, इंडक्टिव रिएक्टेंस, एक इंडक्टेंस की वजह से आया है। अगर मेरा x1 जो है, सपोज जस्ट सपोज कि आपका जो x1 है वो इंडक्टेंस की वजह से आया है और x2 जो है वो कैपेसिटेंस की वजह से आया, जस्ट सपोज, तो इसका मतलब कि आपका रेशियो कुछ L और C का बन जाएगा। बीटा के वैल्यू और L और C मतलब not exactly but similar to something like L और C का रेशियो बनेगा। तो L और C का रेशियो कहीं ना कहीं क्या कर देगा, एक, एक यूनिट लेस या डायमेंशन लेस रेशियो नहीं बनेगा, उसमें L और C का रेशियो बन जाएगा। What I want to say that कि beta should be, what should be, beta should be dimensionless factor, dimensionless value, dimensionless number. ये तो एक रेशियो है ना, गेन का रेशियो था, वोल्टेज का रेशियो था, तो ये रेशियो की तरह होना चाहिए। लेकिन इसीलिए x1 और x2 ये रेशियो डायमेंशनलेस होने के लिए, डायमेंशन लेस रेशियो होने के लिए it has to be dimensionless. x1 अगर L होगा तो x2 को भी L होना पड़ेगा। And similarly if x1 will be capacitive, your inductive should, sorry, x2 should also be capacitive, then only it will be dimensionless. तो डायमेंशनलेस होने का कंडीशन को समझिए। तो डायमेंशनलेस होने के लिए जरूरी है कि x1 and x2 दोनों को एक साथ में लिखने वाला हूं, must be same, same element. अगर हम एलिमेंट वाइज चले तो x1 और x2 सेम एलिमेंट होना चाहिए, इसीलिए आपका z1 and z2 must be same element है ना, और z3 could be different, could be नहीं, must be different, z3 should be different. यहां पे ये आप समझ लो। तो बीटा की जो वैल्यू है वो आपकी क्या आ रही है, x1 by x2, यानी कि हम लिख सकते हैं इस तरह से होगा कि 1 by j omega c divided by one C one, one by j omega C two, कुछ ऐसा होना चाहिए, सो that आपका बीटा का जो वैल्यू होगा वो C two by C one जो कैपेसिटेंस का रेशियो है एक तरह से डायमेंशनलेस हो गया। या फिर, या फिर ऐसा होगा x one divided by x two is equal to j omega L one divided by j omega L two, so this will become L one by L two. तो ये भी आपका वैलिड है, ये भी आपका वैलिड है, ये वैलिड रेशियो है, these are valid ratios, ये valid ratio, right, dimensionless, dimensionless ratio.
ये होना चाहिए, ठीक है। सो, और x1 कनेक्शन कहाँ किया गया, x2 का कनेक्शन कहाँ किया गया, x3 का कनेक्शन कहाँ किया, ये तो ऑलरेडी क्लियर है। तो इससे क्या कंफर्म हो जाता है कि आपका ये तो कंफर्म हो गया कि x1 x2 सिमिलर होंगे और x3 कुछ अलग हो सक होना चाहिए, ठीक है। x3 should be something different, third element should be different. तो अब हम एक केस कंसिडर करते हैं, केस वन, कि मेरा x1 and x2 are capacitive, capacitive और मेरा x3 जो है वो इंडक्टिव है। तो ये केस अगर आप कंसिडर करते हो तो देखो क्या होने वाला है, ठीक है। अगर ऐसा है तो हमारे पास क्या है, x1 plus x2 plus x3 is equal to zero का कंडीशन है, ऑलरेडी हमने निकाला हुआ है, मैंने अपने मन से नहीं लिख दिया, ये कंडीशन हमने यहाँ निकाला था, सी दिस कंडीशन है ना, ये कंडीशन हमने निकाला हुआ है। तो इस कंडीशन में अब हम पुट कर दें अगर समथिंग लाइक, तो x1 की वैल्यू मेरी क्या है, ऑब्वियसली आपका ठीक है, okay, you can you can actually ये आपको इन लेके चलना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आप ऐसा कंसिडर करते हो तो ठीक है, और इस तरह के आप केस को कंसिडर करते हो कि x1 और x2 कैपेसिटिव है, तो आपका जो, या फिर आप इस तरह से लो, जेड को इग्नोर करो फिलहाल, लेकिन आपको ये वैल्यू सी दिस, तो x1 की जो वैल्यू होगी वो इन आवर इंटरेस्ट क्या होगा, सी एक्स वन एक्स टू जो होंगे वो कैपेसिटिव होंगे अगर, तो कैपेसिटिव होने का मतलब वन बाई, ठीक है, ओमेगा सी वन होगा, ये होगा one by omega C two, और एक्स थ्री इंडक्टिव है इसलिए हो जाएगा plus omega L three, three मानेंगे थर्ड एलिमेंट के नाम पे three, this should be zero. But इनके जो अपने जो फेजेज है वो अलग होंगे, इसीलिए फेज को you have to consider. So phases को कंसिडर करने के लिए यहाँ जे आएगा, यहाँ जे आएगा और यहाँ ऊपर में जे आएगा। You have to consider the phases, because phase consider नहीं करोगे तो फिर आपका वैलिड नहीं होगा। तो ये accordingly if you consider this all things everything, तो आपका आ जाएगा यहाँ पे सी, इस आप इसको वो कर लो, if you simplify all this things then you will finally get, यहाँ से मैं काम करता हूँ वन बाई जे ओमेगा को कॉमन निकाल लेता हूँ, ठीक, और ये हो जाएगा आपका one by C one plus one by C two, one by C one plus one by C two को आप करोगे तो हो जाएगा C one plus C two divided by C one into C two, ये हो जाएगा, और ये उधर हो जाएगा जे ओमेगा एल थ्री, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। इसको फर्दर अगर आप सिंप्लीफाई करोगे, सब कुछ करोगे तो ये हो जाएगा C one plus C two divided by C one into C two, ये देखो ये इससे मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा जे स्क्वायर मतलब माइनस वन बन जाएगा, ओमेगा स्क्वायर बन जाएगा और एल थ्री रहेगा यहाँ पे एज इट इज, और यहाँ पे हो जाएगा जीरो ही। तो यहाँ से ओमेगा की वैल्यू अगर आप निकालने की कोशिश करो तो ओमेगा स्क्वायर की वैल्यू पहले ले लेते हैं, हो जाएगा Everything will be one divided by, ये जो कंप्लीट स्ट्रक्चर वैसे बन जाएगा C one into C two divided by C one plus C two into यहाँ पे एल थ्री आएगा, और ये स्क्वायर रूट, स्क्वायर हटाओगे तो यहाँ पे आ जाएगा एक स्क्वायर रूट, ठीक है। तो यहाँ पे इस साइड में आ जाएगा एक स्क्वायर रूट। तो ये आपकी फ्रीक्वेंसी हो गई अगर आप कंसिडर करते हो केस को कि x1 और x2 और कैपेसिटी। और ये मैं बता दूं, मस्ट टेल यू कि if you consider this case, this case will be Colpitts oscillator का केस। हम इसको फिर से एक बार ड्रॉ करेंगे और बनाएंगे, ठीक है। और ठीक वाइस वर्सा कंसिडर अगर आप करते हो, यानी x2 केस टू अगर आप कंसिडर करते हो, if you consider case two, if you consider, let me take this colour, this one, if you consider case two that is x1 x2 को अगर आप इंडक्टिव मान लो, अगर आप इनको इंडक्टिव मानो और x3 को कैपेसिटिव मान लो, तो आपका कंसिडर केस क्या बन जाएगा, बिल्कुल उसी तरह से आप इसको अगर समझो तो ये हो जाएगा omega j omega L one plus j omega L two plus one by j omega C three. ये केस बनेगा ऑब्वियसली बिकॉज ये जे इसका नीचे रहता है। अगर इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपको सिंपली मिल जाएगा फिर से कुछ ऐसा। इस बार एल वन एल टू का एडिशन होगा, वहां पे क्या था, ठीक है, प्रोडक्ट बाय सम था, एडिशन होगा, तो ये हो जाएगा one divided by L one plus L two, ठीक है, और यहाँ पे हो जाएगा सी थ्री। और स्क्वायर रूट को हटाओगे, मतलब स्क्वायर को हटाओगे तो यहाँ पे आ जाएगा एक square root, so this will shrink to square root, और ये आपकी फ्रीक्वेंसी हो गई। और आपने इसको इसको क्या किया, इंडक्टिव माना है, तो इसका मतलब ये जो केस बनेगा ये बनेगा हार्टले oscillator का केस, हार्टले oscillator. तो केस वन के हिसाब से अगर मैं इस ड्रॉ में ड्राइंग में आ जाऊं तो केस वन के हिसाब से यहाँ पे, यस दिस वन, यहाँ पे अगर केस वन कंसिडर करो तो मैं कह रहा हूँ यहाँ capacitor, यहाँ capacitor और यहाँ inductor. मैंने बोला था ना जेड वन जेड टू यानी एक्स वन एक्स टू भी कह सकते हो। तो ये दोनों capacitor और ये inductor बन जाए तो ये केस वन बनता है और इसको बोलते हैं कॉलपिट oscillator. लेकिन केस टू कंसिडर करो तो यहाँ पे आपका inductor, यहाँ भी inductor, मतलब जेड वन की जगह inductor इस बॉक्स के अंदर लगेगा और यहाँ पे एक capacitor लग जाएगा, तो ये बनता है हार्टले केस, ठीक है। और कॉलपिट का हमने क्या देखा, frequency of oscillation will consider this product by sum, तो प्रोडक्ट बाय सम ले लोगे तो हो जाएगा C one C two divided by C one plus C two into L square root, ठीक है, एल थ्री मतलब यहाँ का जो लगेगा। और हार्टले का केस कंसिडर करते हो तो हो जाता है आपका one divided by L one plus L two into C three square root. तो ये केस बनता है हार्टले और ओके कॉलपिट का।
यहाँ पे ऑल्दो मैंने सारा डिस्कशन होलिस्टिक कवर कर दिया है आपके कॉलपिट और हार्टले Oscillators को। ये मेगाहर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी का रेंज बनाने वाले हैं because इनकी वैल्यू बहुत माइक्रो में होती है, तो इसलिए आपको मेगाहर्ट्ज का एक रेंज का फ्रीक्वेंसी देने वाला है, ये आपको पता होना चाहिए। Hartley as well as Colpitts दोनों हो गया। नेवरदलेस मैं एक छोटा सा क्लास करूंगा जिसमें कॉलपिट और हार्टले को फिर से एक समराइज कर दूंगा आपके लिए, बट आप इसको समझे कि किस तरह से एक कंडीशन मिलता है जिसकी वजह से हमें जो दो एलिमेंट्स मैंने यहाँ पे कंसिडर किए थे जेड वन जेड टू, ठीक है, जेड वन जेड टू वो एक ही टाइप के होने चाहिए, ठीक है, और जेड थ्री अलग होना चाहिए। Z one Z two similar होने चाहिए, दोनों इंडक्टिव होना चाहिए या दोनों कैपेसिटिव होने चाहिए, और third element should be different, ठीक है। सो ये कंसिडरेशन और ये केस कैसे हमारे पूरा सिंपल इलेक्ट्रॉनिक्स के एनालिसिस के थ्रू आता है, और ये जो मैथमेटिकल जो हमारे कंडीशन है, जो कि रियल नंबर का कंडीशन क्या होता है, उसको एज्यूम करने से ही हम सॉल्व कर पा रहे हैं। तो ए का वैल्यू हमने निकाला, बीटा के वैल्यू हमने निकाली, और फाइनली हमने ये डिराइव कर लिया कि हार्टले Oscillators कैसे बनाएंगे। Thank you for today. या कॉलपिट Oscillators कैसे बनाएंगे, ठीक है।